दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बहुत हिसानदार और जबरजस्त बिजनिस आइडिया लेकर रहा हूँ जिसमें ना कुछ के पैसे से ये समझेगी फ्री के आइटम से आप डेली बीस अज़ार रुपए महीने कमा सकते हैं मतलब 6 लाख रुपए महीने बड़े आराम स कमा सकते हैं और अगर आप थोड़ा अच्छे से ब्रेंडिंग करेंगे और अच्छे से महनत करेंगे अगर प्रोड़क्ट के ऊपर तो आप 1 लाख रुपिया डेली तक कमा सकते हैं क्योंकि इस प्रोड़क्ट का यूज बहुत ही ज़ादा मात्रा में होता है और इसका प्रशिद्ध प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हैं उसका नाम है लेमन पील पाउडर लेमन पील पाउडर वह पाउडर है जो आज लगभग हर घर में इस्तिमाल होता है हो सकता है आपकी जानकारी में होता हो या कि आपकी बिना जानकारी के भी आप किसी प्रोडक्ट के इसकी इतनी माग है कि आप इसे अच्छे से ब्रेंडिंग और पैकिंग करेंगे तो इसको डेली एक लाग रुपए तक भी कमाया जा सकता है पर मैं आपको कम से कम 20,000 रुपए डेली कमाने का तरीका बताऊंगा और 10 ऐसी जगह के नाम बताऊंगा जहां पर इस प्रोडक्ट बेच सकते हैं हो सकता है कि साथ यूटूब में भी आपको इस प्रोडक्ट के बारे में कोई भी ना बताया हो तो दोस्तो आज मैं बात कर रहा हूं लेमन पील पाउडर लेमन पील पाउडर मतलब नीबू के छिलके का पाउडर तो इसका पहले मैं आपको बता देता हूं क कि इसका उपयोग क्या है कि इसे कहां इस्तिमाल करते हैं उसके बाद मैं आपको 10 जगह के नाम बताऊंगा जहां पर आप इसे बेच सकते हैं तो नीबू के छिलके के पाउडर के फायदे हैं नंबर एक तुचा को बढ़ती उम्र से बचाने के लिए इसका बहुत जादा मात मात्रा में उपयोग हूता और बोससी कम्पनियां इसे खरीतिति हैं दूसरा मुहासों के इलाज के लिए भी लेमन पील पाउडर का बहुत जादा मात्रा में इस्तेमाल होता हम कंपनियां इसे खरीति हैं इसी तरह सब्हूंत सुगंध नेचर फ्रेग्रेंस बनाने वाली क गाम करता है और शुगर इसक्रप की तरह भी से इस्तमाल बहुत लोग करते हैं इसी तरह हाथों में गंध निकालता है और इन्हें सुन्दर और कोमल बनाने में इसका प्रयोग बहुत ज्यादा मातरा में किया जाता है जैसे हाथ में को सुन्दर या कोमल बनाने में इसका जाते हैं इसी तरह air fresheners के रूप में भी इसका बहुत सारी कंपनियां यूज होती हैं बहुत लोग इसका डाइरेक्ट इस्तेमाल भी करते हैं इसिदर चीटियों को हमेशा के लिए छुटकारे बनाने वाली कम्पनियां भी इसका बहुत आयात मात्रा में उप्योग करते हैं इसी तरह सरीर में दात, खाज, खुजली, तवचा, वस्ट, सुंदर और जवान बनाए रखने के लिए इसका बहुत अधिक मात्रा में उप्योग होता है दोस्तों बहुत बड़ी-बड़ी कम्पनियां खरी इतने लगे हैं और online इसकी इतनी विक्री है कि जितना भी आप बना सकें उतना आप बनाते बनाते ठक जाएंगे लेकिन इसकी विक्री कम नहीं होने वाली इतना ज़्यादा मात्रा में इसका उप्योग किया जाता है और दूसरी चीज आजकल जो भी लोग हैं सब से ज़्य ज़्यादा लोग आजकल आयरवेदिक में विस्वास कर रहे हैं और नेचुरल चीजों पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं और नेचुरल चीजों को उप्योग कर रहे हैं क्योंकि नेचुरल चीजों में कोई साइड इफेक्ट नहीं होता और इसके फायदे भी बहुत से बनाना होगा जैसे कि माल लिजे आप कोई सुंदर अगर आप डाइरेक्ट बेचना चाहते हैं इसे तो आप अच्छी पैकिंग करके 100 ग्राम 200 ग्राम 500 ग्राम एक किलो के पैकिंग करके आप अच्छी सुंदर और आकर्शक बाहर की पैकिंग करें जिससे की दिखेगा क्यो कि आज के जबाने जो दिखता है वही बिखता है तो इसकी अच्छी पैकिंग करके और फोटो कीचे और उसके बाद सामने वाले को दिखाएं जिससे की वो आपसे आकर्शित हो सके लेकिन इसमें कोई मिलावट मत करिएगा क्योंकि बहुत सारी कंपनियां आजकल इसमें आट तीन चीज आपको करनी पड़ेगी आप अच्छी सी पैकिंग कराएं जिससे की वो बहुत ही आकर्शक लगे दूसरी चीज सुध देना है पूरा प्योर पाउडर देना है और तीसरी चीज इसका आपको एक ब्रेंड नेम बनाना है जैसे मालीजे आप किसी भी ब्रेंड न बनाएं जैसे मालीजे किसी भी नाम से उसका ब्रेंड नेम आप बना के और बड़े आराम से इसे बेच सकते हैं और दोस्तों इसका मुनाफ़ा कितना होगा तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ आप वीडियो में देख सकते हैं कि आप एक किलो लेमन पील पाउडर लगभग 2750 रुपए में बड़े आराम से बेच सकते हैं इसी तरह आपको हर एक किलो बेचने में लगभग 2700 मालीजे सब खर्चा काटके अगर 2500 भी आपको बचता है तो अगर 10 किलो बेचते हैं आप तो 25 तहम मतलब लगभग 25,000 रुपिया आप इससे एक दिन म बड़े आराम से कमा सकते हैं और दोस्तों इसे बेचने के लिए मैं आपको कुछ वेबसाइड और कुछ ऑनलाइन के तरीके बताऊंगा जो कि दुनिया की सब्सेट ऑनलाइन कंपनियां जहां इसको खरीदा और बेचा जाता है तो दोस्तों उन कंपनियों को नाम है पहला आवेजन है फिर फिलिप कार्ड है तीसरा है आजियो चौथा स्नैप डील ग्रोफर्स उसके बाद बिग बास्केट इस्पेंसर्स में दे सकते हैं आप नेचर्स बास्केट में पेटियम और भी कई वेवसाइडों में भी आप अपने प्रोडक्ट की फोटो डाल सकते हैं और नहीं लगेगा और इन वेवसाइडों में अपना रिस्टेशन करके आप अपने लेमन पील पाउडर की कई तरह की आंगे की पीछे की चारो तरब की फोटो लगवग चार पांच है जितनी आप डाल सकें लेकिन फोटो में क्वाल्टी जरूर होना चाहिए जिससे की डालन नहीं बलकि दुनिया की सर्वसेष्ट कंपनियों में आती हैं जो कि यह ऑनलाइन खरीदती हैं और बेचती हैं आप गूगल में सर्च कर सकते हैं कि लेमन पील पाउडर हमेशा सौर्टेज रहता है मिल ही नहीं पाता है आता है अगर ऑनलाइन जो भी डालते हैं तो तुरं सो रुपए, धाई सो रुपए, दो हजार मैं कहता हूँ अगर आप इसको आधे रेट में भी बेंचेंगे अगर एक हजार रुपिया पर किलो की हिसाब से भी अगर आप बेंचते हैं तो इन दस व्योसाइट से अगर दो दो किलो भी एक व्योसाइट से डेली आ जाता है आडर तो आपका 20, कम से कम 20 किलो डेली आपकी विक्री होगी और आडर तो आना ही आना है 100% यह समझेए क्योंकि मैं इसको बड़ी सर्च के बाद ये वीडियो बना रहा हूँ और मैं बहुत जगे देखा भी हूँ कि इसकी मांग बहुत जादा है और कई कंपनियों में भी इसकी मांग है जो की बलक में आपसे प्रोडक्ट वो खरीच सकते हैं तो अगर एक बेव साइट से 2 किलो भी आडर आता है तो दस बेव साइट से डेली 20 किलो का आडर आएगा और अगर 20 किलो का आडर आपके पास आता है तो 1,000 रुपय मिनिमम में आप बेचेंगे अगर तो आपको बीस हजार रुपए डेली की इंकम होगी और बीस हजार डेलू इंटू थर्टी मतलब एक महिने में आपको लगभग 6 लाख रुपए महिने आपको बेनी फिट होगा लेकिन इसमें अगर आपके प्रोडक्ट में दम है और आपका प्रोडक्ट ओरिजिनल और सकता है कि पहले दिन आपके पास यगी दो तीन महिने तक डेली दो किलो तीन किलो पॉच किलो काड़ रहे लेकिन बहुत सी कंपनियां ऐसी भी हैं जो कि 100-100 किलो डेली लेमन पील पाउडर बेच रही हैं और दोस्तों इस बिजिनिस को करके आप अच्छा खासा पैसा कमा स सकता है आप इसे चाहें डायरेक्ट कंपनी से भी संपर्क करके आप गूगल में सर्च करेंगे तो 100 कंपनियों के नाम मिल जाएंगे तो आप डायरेक्ट कंपनी में भी सस्ते दामों में देकर भी अच्छा खासा पैसा आप कमा सकते हैं और दोस्तों लेमन पील पाउडर बहुत ही आसानी से बन जाता है सायद हर घर के लोग जानते भी होंगे किसे सूखा धूप में डाल दें सुखवा दें कि ओवन से सुखवा दें और उसके बाद सीधे इसको पीस के ग्राइंडर से मिकसर से पीस किये और इसको अच्छी पैकिंग करके और आप डेली इसको स के लिए आता है तो उसकी मैं बात बता रहा हूं और इसके लिए आप FSSAI का लाइसेंस बनवा सकते हैं कोई जरूरी नहीं है लेकिन आप बनवा सकते हैं जिससे कि लोगों को भरोसा हो सके और अगर आप चाहें अच्छा निकलने लगे तो आप ISO का सर्टिपिकेशन भी ले लाइसेंस लेना पड़ता है ISO का तो दोस्तों ये आपके लिए आज बहुत ही जबरजस्त बिजनिस आइडिया में डूड़ के लाया हूं और इस बिजनिस को करके आप बहुत ही बड़े मात्रा में पैसा कमा सकते हैं वो भी बिलकुल ना कुछ पराबर इन्वेस्टमेंट में क्योंकि आजकल अगर कोई छोटा भी व्यापार करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होता है अगर पान की दुकान भी आप खोलेंगे तो आज की डेट में एक लाग रुपिया का खर्चा आएगा लेकिन मैं आपके लिए ऐसे सस्ते दामों में आ अपने चैनल पर अपलोड करूं तो सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आप